सागर जिले के सिविल लाइन थाना क्षेत्र में बीते दिनों सीमेंट व्यापारी ब्रजेश चौरसिया और उसकी बेटी महिमा चौरसिया की car में लाश मिली थी। इस सनसनीखेज मामले का पुलिस अधीक्षक अमित सांगी ने khulasa कर दिया है। पुलिस का दावा है कि कर्ज के बोझ तले दबे ब्रजेश चौरसिया ने शूटर को अपनी खुद की पत्नी और बेटी की हत्या की साजिश रची थी। बेटी महिमा को बिहार निवासी शूटर रंजन ने गोली मारी थी, जबकि ब्रजेश ने खुद को गोली मारी थी। पुलिस के इस दावे में कई सारे पेंच हैं, जिस पर पुलिस का कहना है कि अभी मामले की जांच चल रही है। एस पी अमित सांगी ने बताया कि आरोपी बिहार का रहने वाला रंजन राय मृतक ब्रजेश का पहले से ही परिचित था और वह जमुई बिहार से इस घटनाक्रम के लिए पिस्टल लेकर आया था। ये पूरी योजना ब्रजेश ने इस कदर से बनाई थी कि उसने घर से निकलने से पहले अपनी पत्नी और बेटी को कोल्ड ड्रिंक में नशीली दवा या नींद की दवा पिलाई थी, जिसकी पुष्टि हो चुकी है। और इसके बाद यह पहले से तय स्थान पर आया और ब्रजेश ने कॉल करके रंजन को बुलाया और रंजन को उसने यह नहीं बताया कि गाड़ी में कौन बैठा है। चूंकि कोल्ड ड्रिंक में दवाई पहले से दे दी गई थी, इसलिए उसकी पत्नी और उसकी बेटी दोनों ही नींद में बेहोशी की हालत में थी। तो उसने रंजन को बताया कि जाकर दोनों को शूट करना है। इसके बाद रंजन जब वहां पर पहुंचा तो पत्नी बेहोशी की हालत में सीट पर लेटी हुई थी और सामने उसे एक लड़की दिखाई दी, जिसके सिर में उसने गोली मार दी। वहां पर गाड़ियां आ जा रही थी, जिसकी वजह से वह लौट आया। उसके बाद ब्रजेश ने उसे रुकने को बोला और जब ब्रजेश बहुत देर तक वापस नहीं आया तो रंजन ने मोबाइल से ब्रजेश को कॉल किया, लेकिन कॉल रिसीव नहीं हुआ। इसके बाद रंजन ने जब पास जाकर देखा तो ब्रजेश के सिर में भी गोली लगी हुई थी और वहीं पास में एक पिस्टल पड़ी हुई थी। उसने वो पिस्टल मैगजीन यूनिवर्सिटी से नीचे ढलान पर एक स्थान पर गाड़ दिए थे और उसके बाद वह सीधा ट्रेन पकड़कर दुर्गापुर पहुंच गया था। पुलिस अधीक्षक के मुताबिक रंजन से उसने इस पूरे काम के लिए नब्बे हजार रुपए में बात हुई थी। यह घटनाक्रम शुरू से ही बड़ा सनसनीखेज और पेचीदा था। वैज्ञानिक साक्ष्यों के आधार पर, मृतक के सुसाइड नोट के आधार पर मैदानी तौर पर हमारी जो टीम बनी थी, इन सभी ने बहुत मेहनत की, सभी ने साक्ष्य जुटाए। घटना में यह क्लियर हुआ कि रंजन द्वारा महिमा की हत्या की गई है और ब्रजेश ने खुद को गोली मार के हत्या की है।
ये सोलह सत्रह की दरमियानी रात सीमेंट व्यवसायी ब्रजेश चौरसिया और उसकी लड़की की लाश, जिसमें सिर में गोलियां लगी हुई थी, बरामद हुई थी। इस पूरे सनसनीखेज वारदात में आरंभिक तौर पे मर्ग कायम किया गया था और इसके बाद इनका ब्रजेश चौरसिया का सुसाइड नोट सामने आने पर और एफ एस एल द्वारा दिए गए साइंटिफिक एविडेंस के आधार पर इसमें तीन सौ छह, तीन सौ दो, एक सौ बीस बी का प्रकरण सिविल लाइंस थाने में दर्ज किया गया और पूरी टीम बना के इसमें इन्वेस्टिगेशन किया गया। तो यह सामने आया कि एक दुर्गापुर का रहने वाला रंजन राय करके आरोपी है, जिसको कि यहाँ लाया गया था।
जो इससे ब्रजेश से पूर्व में परिचित था और वह जामुई बिहार से इस घटनाक्रम के लिए पिस्टल लेके आया था और ये पूरी योजना ब्रजेश ने इस तरह से बनाई थी। उसने घर से निकलने से पूर्व अपनी पत्नी और बेटी को कोल्ड ड्रिंक में नशीली दवा या नींद की दवा पिलाई थी, जिसकी पुष्टि हो चुकी है। और इसके बाद ये पूर्व में बताए हुए स्थान पे आया और वहाँ पे इसने कॉल करके रंजन को बुलाया और रंजन को उसने ये नहीं बताया कि गाड़ी में कौन बैठा है। और चूंकि दवाई कोल्ड ड्रिंक में दवाई पहले दे दी गई थी, इसलिए उसकी पत्नी और उसकी बेटी दोनों ही नींद में या बेहोशी की हालत में थे। उसने रंजन को यह बताया कि जाके दोनों को शूट करना है। रंजन जब वहाँ पे पहुँचा तो पत्नी बेहोशी की हालत में सीट पे लुढ़की हुई थी और सामने उसे एक लड़की दिखाई दी जिसके इसने सिर पे गोली मार दी और इस बीच में उधर पे गाड़ियाँ भी आ जा रही थी तो ये लौट आया। और इसके बाद रंजन से उसने इस पूरे काम के जो नब्बे हज़ार रुपए की बात हुई थी वो उसने लिए और इसके ब्रजेश से, और इसके बाद ब्रजेश ने उसे रुकने का बोला। जब ब्रजेश बहुत देर तक वापस नहीं आया तो इसने अपने मोबाइल से उसे कॉल किए और जब पास में जाके देखा तो ब्रजेश के सिर पे भी गोली लगी हुई थी और वहीं पास में एक पिस्टल पड़ी हुई थी। वो पिस्टल और दो पिस्टल और मैगजीन उसने यूनिवर्सिटी से नीचे ढलान पे एक स्थान पे गाड़ दिए थे और इसके बाद ये सीधा ट्रेन पकड़ के और दुर्गापुर पहुंच गया था। ये पूरा घटनाक्रम शुरू से ही बड़ा सनसनीखेज और बड़ा पेचीदा था, किंतु वैज्ञानिक साक्ष्यों के आधार पे, मृतक के सुसाइड नोट के आधार पे और मैदानी तौर पे जो हमारी टीम बनी थी जिसमें दोनों एडिशनल एस पी, सी एस पी और हमारे सिविल लाइंस, मकरोनिया, कोतवाली, मोतीनगर टी आई, इसके अलावा साइबर सेल और छानबीला के थाना प्रभारी, इन सभी ने बहुत मेहनत की और बहुत अल्प समय में साक्ष्य जुटाए, जिससे कि अंततः ये क्लियर हुआ कि रंजन द्वारा महिमा की हत्या की गई है और ब्रजेश ने खुद अपने को गोली मार के हत्या की है। इसमें वीपन जो जब्त हुआ था वो वीपन हमने एफ एस एल में जांच के लिए भेजा है और रिक्वेस्ट की है कि जल्द से जल्द इसकी जांच परिणामों से अवगत करा दें, जिससे ये स्पष्ट हो सके कि जो गोलियां चली हैं वो इसी वीपन से चली। अभी जो जानकारी ब्रजेश द्वारा छोड़े गए सुसाइड नोट हैं और जो बैंक से जानकारी मिली है उसके मुताबिक ब्रजेश के ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा आ गया था, बहुत ज़्यादा ये परेशान था और उसी के चलते उसने ये कदम उठाया। ये अभी आरंभिक तौर पे इसमें यहाँ के सूदखोर और एक इनका बिजनेस पार्टनर जो पहले ग्वालियर पूर्व का बिजनेस पार्टनर जो ग्वालियर का है, इनके नाम आए हैं। इसमें तीन सौ छह का प्रकरण दर्ज कर दिया गया है और अब हम इसमें एविडेंस जुटाएंगे कि यदि मृतक ये सुसाइड नोट छोड़ के गया है तो इसकी वजह क्या है और ये यदि परेशान करते थे तो उसके लिए किस तरह से करते थे, इनके घर वालों के भी बयान हैं और इनसे भी पूछताछ बाकी है। साथ ही हम बैंक से भी जानकारी निकालेंगे, हम इनकी जो दस्तावेज है उसे भी खंगालेंगे और निश्चित तौर पे चूंकि तीन सौ छह का प्रकरण दर्ज हुआ है तो इन पे कार्रवाई।
देखा जाए तो पुलिस ने इस चर्चित घटना के आरोपी को पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर से गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी पर धारा तीन सौ दो, तीन सौ छह, एक सौ बीस बी, एक सौ नौ के तहत मामला दर्ज कर लिया है। वहीं पुलिस के मुताबिक अभी भी कई तथ्यों की जांच बाकी है, जैसे ब्रजेश ने आखिर क्यों पूरे परिवार की हत्या की साजिश रची, जबकि वो खुद भी ऐसा कर सकता था, और अगर उसने सभी की हत्या की प्लानिंग की थी तो खुद आत्महत्या क्यों की और पत्नी को क्यों जिंदा छोड़ दिया। कई सारे सवाल हैं जिनके जवाब मिलना अभी बाकी है। पुलिस जांच पूरा होने का इंतजार कर रही है। इसके अलावा पुलिस सूदखोरों पर भी कार्रवाई कर सकती है।